हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Mansingh और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके सारे कमेंट के जवाब देने वाला हूं। अब तक मुझे यहां पर जो भी अच्छे अच्छे कमेंट है रिसीव हुए हैं तो मैं उनका सभी सभी को मैं जवाब देने वाला हूं। वैसे तो यहां पर मैं तुरंत ही जवाब दे देता हूं, लेकिन यहां पर मैं आप सभी को दिखाना चाहता हूं कि अगर आप भी इन सवालों को पूछना चाहते हैं तो इनके आंसर क्या होंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मुझे ऑटन सिलोंग ने सवाल है तो पूछा हुआ है, sir please kirana shop के लिए एग्जैक्ट रुपी बजट प्लीज़ कितना अमाउंट ज़रूरी है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इसके लिए कोई भी एग्जैक्ट नहीं होता। आप किराने की स्टोर आप kirana store की दुकान कितने भी रुपए से स्टार्ट कर सकते हो। किराना का सामान आप अगर एक करोड़ रुपए का भर लोगे ना तब भी आपकी दुकान है तो फुल नहीं हो पाएगी, और या फिर आप पचास हज़ार से या फिर पच्चीस हज़ार से भी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर इसके लिए एग्जैक्ट कुछ भी नहीं है। और मैं आपको बता दूँ अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप दस से लेके पंद्रह हज़ार या बीस पच्चीस हज़ार रुपये तक इतना बजट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। दस हज़ार से कम नहीं होना चाहिए अगर आप उससे अच्छी इनकम लेना चाहते हैं तो, ठीक है। हालांकि जो वो सॉरी जो दुकान है तो आपकी बड़ी हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर मुझे रेहान खान ने कमेंट किया है, गुड जॉब, इसी तरह वीडियो डेली बनाओ। तो भैया हम बनाते रहेंगे, ठीक है। बस आप मुझसे जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और फिर उसके बाद यहाँ पर और अच्छा कौन सा कमेंट है तो वो मैं आपको बताऊँगा। हाँ, तो इन्होंने यहाँ पर पूछा ही है, सुरजीत पन्ना एम पी से आते हैं, अनसब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो भाई आपने मुझे रीज़न नहीं बताया। आपने पूछा था कि रायश्री कितने रुपए की बिकती है, तो मैंने आपको बता दिया कि जो रायश्री है तो अभी हमारे यहाँ पर बीस रुपए की चल रही है, ठीक है। फिर आपने बोला कि मतलब अनसब्सक्राइब करना पड़ेगा, तो भाई कर सकते हो, ठीक है, अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा, ठीक है। और यहाँ पर दिया गया है पुनीत कुमार ने मुझसे सवाल है तो पूछा हुआ है, हेलो भाई होलसेल बिजनेस कैसे करें, एक वीडियो बनाओ, ठीक है। तो हाँ भैया इसके बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों मेरे जो भाई वगैरह हैं ना तो वो भी सेल्समैन है, ठीक है। और वो लगभग चार पाँच साल से मतलब कि जो होलसेल्स के जो भी स्टोर हैं तो वहाँ से सामान ले रहे हैं, ठीक है। तो मतलब सामान ले ही रहे हैं, पर बात ये है कि हमको एक्सपीरियंस सबका है, ठीक है। क्योंकि मैं भी जाता हूँ ना तो एक्सपीरियंस मुझे उतना ही है, क्योंकि चार पाँच साल का दोस्तों एक्सपीरियंस बहुत हो जाता है, ठीक है। अगर आप किसी स्कूल में पढ़ते हो तो ये समझ लो कि स्कूल का जितना नॉलेज टीचर को होता है उतना नॉलेज ही आपको हो जा, हो जाता है, ठीक है। कि मतलब स्कूल में क्या क्या चीज़ें हैं, कैसे कहाँ से हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें उसी तरीके से मुझे भी पता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर हाँ ये सोफी शेख ने सवाल पूछा हुआ है। दोस्तों ये सवाल ना मैंने इसको माइंड में बैठा लिया है, ठीक है। इसीलिए अभी मैंने ना तो इस वीडियो को लाइक किया है और ना ही मैंने इसको कमेंट किया है, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर पूछा हुआ है अलग अलग दाल चावल आटा चीनी चाय पत्ती गुड़ इमली मसाले, ठीक है, x E T C profit के बारे में वीडियो बनाओ। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अभी आपको इनके बारे में तुरंत वीडियो नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो इसमें अभी लगभग आपको काफ़ी ज़्यादा वेट है तो वो करना पड़ेगा, ठीक है। हो सकता है कि दस पंद्रह दिन का आपको वेट है तो वो करना पड़े।
तब आपको इस टॉपिक पर वीडियो प्राप्त हो। क्योंकि दोस्तों ये सारी चीज़ें मेरी दुकान में अभी अवेलेबल नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ पर अभी लॉकडाउन चल रहा है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर जो कमेंट है तो वो ठीक है, यहाँ पर मैं किसी और का ले लेता हूँ। भाई आपकी दुकान से एवरेज में कितना सेल होने पर और कितना Profit रहा बताएं, ठीक है। तो यहाँ पर पूछ रहे हैं कि कितने सेलिंग, अगर दोस्तों मैं यहाँ पर बता दूँ ना कि अगर हमारी जो बिक्री है तो बारह सौ या फिर तेरह सौ रुपये की हो जाए तो उस पर हमको चार सौ से साढ़े चार सौ रुपये तक बच जाते हैं, ठीक है। हालांकि ये सबको नहीं होता है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें ना, तो सेल्समैन का Profit भी हमको मिल जाता है और दुकानदार का भी Profit हमको मिल जाता है, तो हमको क्या है यहाँ पर दो Profit मिल जाते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए आप होलसेल के पास से लाते हो माल तो आपको यहाँ पर तीन सौ रुपये की बचत है तो वो हो पाएगी, ठीक है। तो बारह सौ तेरह सौ पे आपको तीन सौ की बचत हो जाती है। फिर यहाँ पर इन्होंने पूछा हुआ है, ठीक है, तो इसका मैं जवाब दे चुका हूँ, ठीक है। इन्होंने पूछा किराना स्टोर करने के लिए बजट रिक्वायर्ड, ठीक है, तो इसका जवाब मैं पहले ही दे चुका हूँ। हाँ, और इसके बाद मेरे को पान टपड़ी चालू करने करने का है तो कौन मैं नहीं तो कौन से मैं रखूं, प्लीज़ मटेरियल लिस्ट बनाओ, ठीक है। तो ये यहाँ पर भैया लिस्ट के बारे में मैं वीडियो बना चुका हूँ, ठीक है, कि कम से कम आपको क्या रखना चाहिए। तो ऐसा करना आप हमारे चैनल पर एक बार देख लेना, ठीक है। इस टॉपिक पर वीडियो मैं बना चुका हूँ, क्योंकि ये भी पहले मुझसे काफ़ी सारे लोगों ने पूछा था, ठीक है। उसके बाद भाई दस हज़ार की दस हज़ार सेल होने पर कितने का Profit होगा, ठीक है। तो दस हज़ार का अगर आपका होता है तो आप इस पर Profit समझ लीजिए कितने का। अभी मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा सोच के बताता हूँ। हाँ, तो भाई अगर आप यहाँ पर दस हज़ार का कोई प्रोडक्ट है वो बेचते हो तो लगभग लगभग आपको दस हज़ार पर पच्चीस सौ के आसपास रुपए आपको बच सकते हैं, ठीक है। अलग अलग ये भी डिपेंड करता है अलग अलग उस पर सामान पर, ठीक है। लेकिन इसमें आपको पच्चीस सौ, दो हज़ार या फिर तीन हज़ार तक बच सकता है, ठीक है। जैसे कि मान लो किसी ने पार्ले जी आपके बिस्कुट ही बिस्कुट ज़्यादा बेचे तो आपको Profit कम होगा। मान लीजिए कि अगर आपकी दस हज़ार की बिक्री हुई और उसमें आपकी गुटखा ज़्यादा गई, ठीक है, तो आपको Profit ज़्यादा होगा। तो इस तरीके से होता है। उसके बाद भाई रोज़ कितने रुपए की सेल हो तब जाकर आपको तीन सौ रुपये बच सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अभी आपको बताया ना कि अगर बारह सौ, तेरह सौ या फिर पंद्रह सौ रुपये की बिक्री होती है तो आपको तीन सौ रुपये बच सकते हैं, ठीक है। मोबाइल से पासपोर्ट साइज फ़ोटो, तो यहाँ पर मैंने भाई को रिप्लाई कर ही दिया है, ठीक है। और हमारे आसपास की कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटर का कैसे पता करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये आप होलसेल के पास से ही जाके पूछ सकते हो, ठीक है, कि इसका डिस्ट्रीब्यूटर कहाँ है। ऐसे आप डायरेक्टली तो नहीं आपको पता चलेगा, पर आपको बात यह है कि किसी से पूछना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आप जिस भी दुकान वाले से एक दो से पूछें तो कोई ना कोई आपको बता देगा, ठीक है। लेकिन होलसेल क्या बोलते हैं यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर से आप तभी ले पाओगे जब आप सामान ज़्यादा रुपए का लोगे, ठीक है। अगर आप पाँच छः या दस हज़ार रुपये इतना थोड़ा थोड़ा लेते हो तो आपको यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर नहीं देगा, ठीक है, फिर तो वो होलसेल वालों को देगा। और फिर यहाँ पर रॉक स्टार ने पूछा हुआ है, ये यहाँ पर मुझे बहुत कमेंट करते हैं भाई, आपका स्वागत है, जितने भी कमेंट करते हो इसी तरीके से करते रहिए। और यहाँ पर पहले कुछ और बाद में कुछ, वो अच्छा आप तो बहुत छुपा रुस्तम निकले। हाँ तो भाई ने यहाँ पर क्या बोला, यहाँ पर ये मैंने वीडियो डाला है आपको कंप्यूटर के बारे में, ठीक है। तो हाँ आपने kirana store के बारे में और कंप्यूटर के बारे में मैंने आपको बाद में बताया, इसीलिए आप ऐसा बोल रहे हो, ठीक है भैया। और यहाँ पर होलसेल बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कितना खर्चा आएगा, ठीक है, तो ये होलसेल तो लगभग अगर आप इस बिजनेस को स्टार्ट करना चाहते हो तो स्टार्टिंग में दो ढाई तीन लाख रुपए तो समझो, ठीक है, इतने से कम नहीं होगा। और आपकी शॉप की वीडियो बनाई है तो भैया वीडियो बन चुकी है जी, आपने देख भी ली है, मुझे पता है। फिर उसके बाद यहाँ पर पूछा है ये राम कुमार बरिया सर, किराना चला किराना चलाते समय सामान के अलावा जेब में कितने पैसे रखना चाहिए, प्लीज़ बताने के लास्ट डेट जी का है, लास्ट डेट। हाँ तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आप kirana store में सामान भरने के बाद आपको रुपए रखना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास मान लीजिए कोई पाँच सौ का नोट लेके आया तो उसको आप कहीं से खुला वगैरह मतलब कि छुट्टा करवा सकते हो, लेकिन बात यह है कि पैसा आपको रखना नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पर ये समझ लीजिए कि अगर आपकी दुकान है ना तो आप वो एक बिजनेसमैन, ठीक है, और बिजनेसमैन तो बस बात यह है कि इन्वेस्टमेंट करने की सोचता रहता है, ठीक है, कि हमारी दुकान में क्या चीज़ें हैं, कौन से प्रोडक्ट हम बढ़ाएँ, तो आपको रखना नहीं है, ठीक है। अगर मैं बताऊं तो मेरी दुकान में कभी पाँच कभी दस रुपये ही बचते हैं, ठीक है, लेकिन मुझे पता है कि अभी यहाँ पर रुपये आ जाएंगे, ठीक है। बाई चांस कोई अधिक पैसे लेके आता है तो घर से मैं ले लेता हूँ, ठीक है, पर दुकान में मैं दुकान के पैसा होता है ना तो मैं उसको दुकान में इन्वेस्टमेंट करता रहता हूँ। फिर उसके बाद यहाँ पर होलसेल का बिजनेस स्टार्ट कैसे करें, वीडियो बनाओ तो वही बनाऊँगा। और आप अपनी शॉप दिखाओ बाहर से, तो मैं दिखा चुका हूँ, ठीक है। हाँ भाई, kirana store में झंझट क्या है, थोड़ा डिटेल में बताओ। तो दोस्त मैं आपको बता दूं कि झंझट इसमें बस यही होता है, बाकी की चीज़ें हैं तो चूहा फूहा से बचानी है, ठीक है, कुछ चीज़ें आपको धूल से बचानी होती हैं। और सबसे बड़ा इसमें झंझट, मैंने आपको एक वीडियो में बोला था कि kirana store में झंझट है, तो भाई मैंने इसीलिए बोला था क्योंकि इसमें क्या है, कोई चीज़ कभी ख़त्म हो रही है, कोई चीज़ कभी ख़त्म हो रही है, ठीक है। इसमें रोज़ आपको लेने के लिए जाना पड़ेगा, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है कि आपको पता भी नहीं चलता और चीज़ ख़त्म हो जाती है, कस्टमर आता है तो आपको पता चलता है कि यार ये चीज़ तो है ही नहीं, ठीक है। तो इसीलिए मैंने बोला था कि इसमें झंझट थोड़ा सा है, ठीक है। तो क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं तो इसीलिए काफ़ी सारी चीज़ों का याद नहीं रहता, फिर बाद में पता चलता है अरे यार इसका तो भूल ही गए, तो ऐसा होता है, ठीक है। और उसके बाद ठीक है ठीक है ठीक है वो ना मेरा नेट बहुत ज़्यादा, तो हाँ भाई यहाँ पर तो ये बात सही है कि मैं ठीक है ठीक है कुछ ज़्यादा ही बोलता हूँ, ठीक है। तो इस बात को मैं याद रखूँगा, आगे से इस तरीके से नहीं बोलूँगा, सॉरी इसके लिए भाई। एक बात तुम बार बार बोलते हो यार, हाँ ये मैंने अभी आपको बोल ही दिया, ठीक है, ऐसा होता है।
हम्म भाई आपने यह बात सामने आई, thank you. चलो ठीक है, ये जवाब देने वाला नहीं है। भाई नेहा मेहंदी सेल कर, मुझे पाँच रुपये बचता है, ब्रांडेड है, दस रेट सेल प्राइस है। मतलब कि तो आपको पाँच रुपए की पड़ेगी, ठीक है, दस रुपए की बेचनी है नेहा मेहंदी। दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिए नेहा मेहंदी का प्राइस, ठीक है। तो अगर आपके मार्केट में अवेलेबल है, मुझे तो शायद ये दिखती नहीं है, निशा मेहंदी है, ठीक है। नेहा मेहंदी अगर हो आपके यहाँ पर तो आप इसको बेच सकते हो। यहाँ पर भाई बोल रहे हैं कि पाँच रुपए की आती है और दस रुपए की बिकती है, ठीक है। तो हाँ, उसके बाद ये जो मैंने आपके यहाँ पर बता दी है अपनी। उसके बाद होलसेल बिजनेस का लिया सामान लेकर रही है, पता नहीं यानी क्या लिखा है। भाई नकली मत कहो, नोकल कहो। हाँ भाई कुछ भी कह लो, ठीक है। हाँ नकली या नोकल एक ही बात है। हमारे पास तीन लाख है, छोटा हाथी है, नहीं हमारे पास तीन लाख एंड छोटा हाथी है। सेल्समैन का काम करना चाहता हूँ, कैसे करें, वीडियो ज़रूर भेजना। तो भाई हाँ, इस पर मुझे वीडियो बनाना है, ठीक है, पर इसके लिए बता दूं कि मैं वीडियो जल्दी ही लेके आऊँगा, ठीक है, कि आप बिजनेस कैसे स्टार्ट करना चाहते हो, ठीक है। बात यह है कि अगर आपके पास तीन लाख हैं तो आप जो होलसेल वाला है तो उससे बोल दीजिए कि हमको kirana store मतलब कि सेल्समैन वाला काम करना है, तो वो आपको रेट कम लगा के देगा। फिर आप उनको गाँवों में या फिर कहीं दुकान पर देने के लिए जाओगे ना तो ऑटोमेटिकली आपको जो बीच का Profit है तो वो मिलेगा। इन सब की सेल नहीं है क्या? सेल क्यों नहीं है भैया? सेल दस हज़ार के मार्जिन पर कितना Profit है ये मैं बता चुका हूँ। दाल चावल आटा सरसों तेल में कितना Profit है, इस पर वीडियो बनाइए। हाँ तो इस पर वीडियो ही मैंने नहीं बनाया है, पर मैं बनाऊंगा। आप कंप्यूटर पे कौन कौन से काम करते हो, इस पर वीडियो आ चुका है, आ चुका है भाई। दोस्त मैं आपको बता दूं कि अभी ये वीडियो है तो कुछ लंबा हो जाएगा, ठीक है। बाकी के जो कमेंट हैं तो ये इस पर मैं आपका रिस्पॉन्स देख लूँगा कि ये ये वीडियो किस तरीके से जाता है, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है ना तो जो और भी कमेंट है तो उनके भी मैं आपको रिप्लाई करूँगा। तो अगर ये वीडियो हमारा अच्छा लगे ना तो कमेंट कर देना और लाइक भी कर देना, ठीक है। तो मुझे पता चल जाएगा कि हाँ आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा नहीं हो ना तो फिर कमेंट करके बोल देना कि आपका वीडियो ख़राब है और डिसलाइक कर देना, तो मुझे पता चल जाएगा कि ये ख़राब है, ठीक है। तो मैं आगे इस तरीके का वीडियो नहीं बनाऊंगा। अभी ये लंबा हो जाएगा इसीलिए, नहीं तो मैं बाकी के कमेंट हैं तो मैं इसमें जोड़ देता। तो दोस्त आगे मैं बनाऊंगा, ठीक है। तो इसका आप डिसाइड करोगे कि मैं बनाऊं या फिर नहीं बनाऊं, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया है कि डिसलाइक करना है या फिर लाइक करना है और कमेंट करना है। तो दोस्त इस वीडियो में बस इतना ही था, धन्यवाद।